आईआईटी के सिलेबस का या नीट के सिलेबस का बहुत बड़ा हिस्सा होता है। पिताश्री ने बहुत घिस रहे हैं अपने आप को, बेटा तुम्हारा तो ऑल इंडिया रैंक वन का आना पक्का है। ये पापा डांट देते हैं तो आप डिप्रेशन में चले जाते हैं। नाम के आगे वो आईआईटी बॉम्बे सीएस लगाया क्यों? क्या किसने? मैंने कहा था लगाने के लिए, मैंने कहा था, घर वालों ने कहा था। मेरी बातें बुरी लगेंगी, मैं जानता हूँ बुरी लगेंगी, बट सच बोल रहा हूँ ना। कहना बस यूट्यूब को देखता ही रहता था, बस ऐसे घूर घूर के। आज तक लाइफ में मेरे को, अपनी पर्सनल बात कर रहा हूँ, आपकी बात नहीं कर रहा हूँ। आपका ज़माना और है भाई, आपका ज़माना और है। यहाँ पर तो आपका ज़माना पता कैसा है कि मम्मी डांट देती है, पापा डांट देते हैं तो आप डिप्रेशन में चले जाते हैं। अरे भाई कौन सी मिट्टी के बने हो यार, ठीक है। यहाँ पर तो माता श्री पिताश्री हाथ पांव तोड़ देते थे। बोलने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, हाथ पांव तोड़ने का मतलब होता है हाथ पांव तोड़ देना। मेरे प्लास्टर लगा हुआ बॉडी में बहुत बार, और सिर्फ पिटाई की वजह से, ठीक है। और वो कभी भी पिटाई बस ये बस ये फॉर्चुनेट है कि वो पढ़ाई के कारण नहीं हुई, शरारतों के कारण हुई है, ठीक है। तो मुझे तो आज तक, अपनी पर्सनल लाइफ की बात कर रहा हूँ, आपकी बात नहीं कर रहा हूँ, मुझे पर्सनल आज तक कभी भी कोई ऐसा टीचर नहीं मिला जो हमेशा मेरे बारे में हमेशा अच्छा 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 ही कहता रहे। और, और दूसरी बात, now this is the main thing, ठीक है, और वो मेरा भला भी चाहता हो ना, ऐसा नहीं होता। इंसान वो होना चाहिए जो आपको, जब आप अच्छा करें आपकी अच्छाई के बारे में बताए, जब आप खराब करें आपको डांटे कि आप गलत ट्रैक पे हैं और आप सही ट्रैक पे हैं। लोग क्या होते हैं, लोग ऐसे ऐसे दोस्त ढूंढते हैं पता नहीं कि ना, जो मैं कुछ भी कर लूं, मैं सही करूं मैं गलत करूं, बस ये मेरा साथ देता रहे। भाई तू एक दिन तो दाऊद बन जाएगा तो तब भी कहेगा तू मेरा साथ दे, ठीक है ना। तो वो मतलब कि अपना दिमाग है नहीं बिल्कुल भी। तो जिन भी लोगों ने सिर्फ बैच नाम के लिए ले रखा है, क्लास मेरे ख्याल से अप्रॉक्सीमेटली वन आवर हो गया स्टार्ट हुए हुए, वो अब आके पूछ रहे हैं कि आज नोट्स नहीं बन पा रहे, ये साफ पता चल रहा है क्लास के मिडल में आए हैं वो, कहीं ना कहीं कुछ नहीं होगा इससे, कुछ नहीं होगा। मेरी बातें बुरी लगेंगी, मैं जानता हूँ बुरी लगेंगी, बट सच बोल रहा हूँ ना। मैं भी अगर चाहूँ है ना शुगर कोटेड सा बन सकता हूँ, मैं कहूँ वाह बेटा वाह वाह, तुम तो वो हो जो क्लास के बीच में भी आके सब समझ लेते हो, बेटा तुम्हारा तो ऑल इंडिया रैंक वन का आना पक्का है, तुमसे अच्छा आज तक मैंने कभी स्टूडेंट ही नहीं देखा। तुम्हारा गर्व से छाती फूल तो जाएगी, ठीक है, बट उस छाती में पंचर उसी दिन लग जाएगा जिस दिन पेपर देने जाओगे ना, सारी हवा निकल जाएगी, ठीक है। ये इतनी आसान जर्नी नहीं है जितनी आपने सोच रखी है, सोच रखी है। बहुत सारे नेशनल इंस्टीट्यूट, आप हमें भी उसमें इंक्लूड कर सकते हैं। बच्चे सिर्फ ये सोच लेते हैं यहां एडमिशन ले लिया, इस टीचर से पढ़ लिया, भाई तेरे भाई का सिलेक्शन होना पक्का ना, खत्म, ठीक है, टाटा बाय बाय, ठीक है। आपकी मेहनत जो है वही सिलेक्शन दिलवाती है और आपकी नॉन सीरियसनेस जो है वही सिलेक्शन को रुकवाती है। टीचर्स, इंस्टीट्यूट्स ये सिर्फ फैसिलिटेट करते हैं, सिर्फ फैसिलिटेट करते हैं आपकी प्रिपरेशन को। अलख सर ने कई बार आपको वीडियोस में बोला है कि हम टीचर्स का कंट्रीब्यूशन 20-30% हो सकता है, आप हद लगा लो तो 40% हो सकता है, 40% होता नहीं है वैसे तो, सच्ची बात बताएं, सिर्फ 20-30% या उससे कम लगाना चाहो आप कम भी लगा सकते हो, मैं उसमें टेंशन नहीं लूंगा उस बारे में। आपकी, आपकी मेहनत है, 70%, 80%, 90% आपकी मेहनत है, ठीक है।
बाकी आपकी मर्जी है, ठीक है। हम तो मतलब कि आज आज सुबह किसी बच्चे का मैसेज आया, ठीक है, और उसने मुझे बोला कि सर मेरा बैकलॉग हो गया। मुझे नहीं पता, वो तो बोल के निकल गया होगा। मुझे उसके बाद मतलब कि पाँच दस मिनट मैं डिस्टर्ब रहा कि यार इसे यही सब बात समझ नहीं आ रही कि ये ड्रॉपर है, बैकलॉग क्रिएट हो गया, तो उसको पहली बात तो होना ही नहीं चाहिए था यार। तुम इतनी बड़ी बड़ी बातें करते ही क्यों हो फिर जब रिजल्ट आता है ना, जब पिछले साल रिजल्ट आया था इतनी बड़ी बड़ी बातें करी ही क्यों? मेरा अपने नाम के आगे वो आईआईटी बॉम्बे सीएस लगाया क्यों? क्या किसने, मैंने कहा था लगाने के लिए? मैंने कहा था, घर वालों ने कहा था, लगाया था ना, तो उसके लिए उतनी मेहनत भी करो, ठीक है ना। और नहीं कर सकते तो फिर लाइफ में कुछ और करो। ये थोड़ा हर कोई आईआईटी नहीं सक्सेसफुल होगा, आप लाइफ में वैसे भी सक्सेसफुल होंगे, किसी भी फील्ड में जाएंगे, कंडीशन अप्लाई, मेहनत के बिना तो कुछ नहीं होगा, मेहनत के बिना तो कुछ नहीं होगा। ये तो ये तो बात पक्की है, ये तो बात मैं कह रहा हूं, तुम कॉमेडियन बन जाओ, तुम सिंगर बन जाओ, तुम क्रिकेटर बन जाओ, तुम आईआईटीएन बन जाओ, तुम एनआईटी, तो कोई कहे जी ओहो मैं घर पे बैठे बैठे है ना बस यूट्यूब को देखता ही रहता था बस ऐसे घूर घूर के और मैं तब बन गया ना, वो तो नहीं हो पाएगा। उस मेहनत तो लगेगी, आप किसी भी फील्ड में चले जाएं, ठीक है। आप में आप में और हम में एक फर्क तो है, एक फर्क तो है। मैं तो सड़क पे चलते हुए भी, ठीक है, वैसे मैं जब सड़क पे चलता हूँ तो अपनी दुनिया में होता हूँ, मुझे पता नहीं चलता आसपास क्या हो रहा है, फिर भी फिर भी फिर भी सड़क पे चलने का मतलब है कहीं पे भी यार आप किसी फंक्शन पे गए हैं, कहीं पर गए हैं, कोई दोस्त यार, रिश्तेदार, बच्चा, कोई भी मिल गया, मेरे को तो अगर उसमें से कुछ अच्छा मिलता है ना तो मैं उसको एक्सट्रैक्ट करके अपने पास ले आता हूँ, कोशिश करता हूँ कि मैं उसके जैसा बनूं। बन पाऊंगा नहीं बन पाऊंगा that's a different issue all together, but I try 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 try. तो क्या सर ऐसे ही जो बाहर नेगेटिविटी मिलती है उसको भी ले आते हैं, उसको मैं देखता ही नहीं, अपने को क्या लेना देना उन सब चीजों से, ठीक है। तो कोशिश करिए जहां से भी मोटिवेशन मिले। मुझे तो लग रहा है मोटिवेशन का सबसे बड़ा सोर्स आपकी एज में, आपकी एज में सबसे बड़ा सोर्स पता क्या होना चाहिए? आपके parents. Look at your parents condition, ठीक है। अगर आप में से ऑफलाइन होते थे तो मैं बच्चों से ना, मेरा एक आदत रही है, जब भी इंट्रोडक्शन वगैरह होता था, I use to ask students कि बेटा आपके पापा क्या काम करते हैं, आपकी मदर क्या काम करती हैं, किस फैमिली से बिलोंग करते हो, ठीक है। कई बार मुझे बच्चे बोलते थे कि सर ऐसे ऐसे मेरे फादर ना ये गवर्नमेंट जॉब करते हैं। मैं पूछता क्या करते हैं गवर्नमेंट जॉब में? सर वो टेलीकॉम डिपार्टमेंट में है। बेटा क्या करते हैं टेलीकॉम डिपार्टमेंट में? जॉब है, मान गया। सर मुझे क्या पता क्या करते हैं। अरे भाई तुझे यही नहीं पता तेरे फादर का मतलब कि डेली रूटीन क्या है, हाँ, whether he is working, I mean कुछ भी, चाहे वो बहुत छोटा काम कर, काम पहली बात कोई छोटा होता ही नहीं, ये तो ऐसे बोलने के लिए बोल दिया, किस लेवल पे काम कर रहे हैं। कभी एक बार उनके साथ ऑफिस जाओ, ठीक है, अगर वो कुछ मीनियल जॉब करते हैं, फिर वही जॉब कोई भी मीनियल नहीं होता, सिर्फ एक वर्ड बोलने के लिए बोला बोला जा रहा है, ठीक है। कोई भी किसी तरह का काम करते हैं वो करके देखो, जब आप 10-12 घंटे उस काम को करके देखोगे ना, अपने आप समझ आ जाएगा कि पढ़ाई कितनी ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। I have worked with my father, like वो जो भी काम करते थे मैं उनके साथ जाता था कभी कभी जब टाइम मिल पाता था आपकी एज में, ठीक है।
आपसे भी वैसे जब छोटा था तब से, ठीक है, तो मुझे पता चलता था यार पिताश्री ने बहुत घिस रहे हैं अपने आप को, और अगर हम लोग कुछ नहीं बने, ठीक है, तो ये स्थिति कभी भी चेंज नहीं होगी। एक जनरेशन को तो सेक्रीफाइस करना ही पड़ेगा, एक को तो पक्का करना पड़ेगा, या तो वो आप होंगे या फिर वो आपके बच्चे होंगे या उनके बच्चे होंगे, अगर इस गर्त से निकलना है तो। हाँ, अगर इसी में रहना है देन तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है यार, ठीक है। बस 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 बस। मेरे फादर फार्मर हैं, तो तुम्हें तो बहुत प्राउड फील करना चाहिए। वैसे ही वो एक हमारे देश में वैसे भी एक बहुत बड़ा उनका रोल है, और उनकी जैसी मेहनत तो बहुत ही कम लोग कर पाते हैं यार, है ना, फार्मर्स जितनी, है ना, मिलिट्री मैन जितनी, जो भी लोग, वैसे तो हर कोई सर्विस ही कर रहा है नेशन की, है ना। कई बच्चे बता रहे हैं अपने फादर का प्रोफेशन बता रहे हैं, तो उससे मुझे लग रहा है कि यार, है ना, मतलब कि कितनी मुश्किल कंडीशन में होंगे, मैं फील कर सकता हूँ। पता नहीं आप वो फील कर पा रहे हैं कि नहीं। आप कभी-कभी हम उसी सिचुएशन में होते हैं तो उसको फील करना बंद कर देते हैं। अपने अंदर वो फीलिंग्स जमाए रखिए, थोड़ा अपने आप को पुश मारिए, इट इज़ नेसेसरी, ठीक है। आज से पाँच साल बाद इसी बैच में से, इसी बैच में से मैं कहीं दूर नहीं जाना चाहूँगा, इसी बैच में से पाँच साल बाद कोई आईआईटीएन होगा और कोई अनफॉर्चुनेटली आईआईटीएन नहीं भी होगा, कोई एनआईटीएन होगा, वो भी बहुत अच्छी बात है। कहीं जाने जो वो बिल्कुल फ्लैट लाइन पे होंगे, कुछ भी नहीं कर रहे होंगे, तो वो इसी बैच में से होगा। मैं ये नहीं कह रहा हूँ सारे आईआईटीएन के टॉपर यहीं से निकलेंगे और कोई खराब होने वाले लोग कहीं और बढ़ रहे होंगे, नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं है। जो सच है वो सच है। हम्म, शाबाश। क्या नाम है आपका? पूरा नाम तो मैं पढ़ नहीं पढ़ पा रहा हूँ। करीम लिखा हुआ है आपने, तो उसने लिखा हुआ है, कह रहे सर मेरे पापा जो भी हों बट एक बात पक्की है, वो किसी एक आईआईटीएन के फादर होंगे। बहुत अच्छी बात है बेटा, ठीक है। होप्स हो हम यही आप सबसे भी एक्सपेक्ट करते हैं। एक बात बताऊं, एक बात बताऊं, स्टूडेंट्स को मोटिवेट करना आईआईटी के सिलेबस का या नीट के सिलेबस का बहुत बड़ा हिस्सा होता है, बस वो कहीं लिखा नहीं जाता है, बस वो कहीं लिखा नहीं जाता है, है ना। और मुझे लगता है हर एक टीचर को, हर एक टीचर को, क्योंकि मुझे लगता है किसी को मेरी बात समझ आ जाएगी, किसी को पंकज सर की बात समझ आ जाएगी, किसी को अलग सर की, और सब करते हैं, सब करते हैं, ऐसा नहीं है कि सब नहीं करते, सब करते हैं। कल ना बिहार बोर्ड चैनल लॉन्च हुआ है, मानो ना मानो मैं आपको बता रहा हूँ भाई, मैं वो, हालांकि बहुत सारे बैचेस लॉन्च होते हैं, कुछ भी लॉन्च होता है, बट कल वो ऐसा लॉन्च था जिसको देख के मुझे बड़ा अच्छा लगा पर्सनली, मतलब कि I was at on that level कि सर जो कर रहे हैं वो किसी और लेवल पे जा रहा है, ठीक है।